अमिट मैं आपके पास आ रहा हूँ दस बजे तक का आकड़ा जो आपने हम तक पहुचाया दर्श्रकों तक पहुचाया वो आकड़ा है पांस तस्रम्रव छैश्विनी फिस्दी का अला की दो घंटा बहुत जादा नहीं लोग जो है खास तोर पर निर्माल भवन जहां मैं खड़ा हूँ यह वी आईपी वोटिंग सेंटर है और यहां पर अब तक सोनिया गांदी बात करें जो कि कांग्रेस अध्यक्षा है पर पूर प्रधानमंति मनमोहन सिंग की बात करें पूर उपराश्पत हामिद अंसारी की बात करें बीजेपी के दिल्ली प्रवारी सियाम जाजू सही तमाम नेता जो हैं यहां से वोट डाल के निकल चुके हैं अपसे कुछ देर पहले ही सोनिया गांदी वोट डाल के गई हैं जिनके बारे में कयास लगाय जा रहे थी कि हो सकता है कि तबीयत खराब होने की सोसते हैं लेकिन जिस तरह अभी जो वोटिंग परसेंटेज हैं वो काफी स्लो मोशन में वोटिंग हो रही है हलाकि आप पूरी तरह धूप निकल चुके हैं शाम को छे बजे तक वोटिंग होनी है ऐसे में दिल्ली में चुकि सारे औपसेज और जो बाकी जगे होती हैं व कॉमित आप उस शित्र में हैं जहां कॉंग्रेस के दिग्गस निताओं ने बोटिंग की है क्या किसी निता ने कैमरे पर कुछ कहा कुछ भरोसा दिया कुछ उर्जा उनमें दिखाई दी दिल्ली के पूर प्रभारी रहें पी सी चाको कॉंग्रेस के बड़े नेता हैं वो जरूर साब तो पहना था कि कॉंग्रेस की सरकार रही है कॉंग्रेस की सीला दिख्षित की 15 साल के कारकाल में जो दिल्ली का विकास हुआ है उसे दिल्ली भूली नहीं है जरूर दिल्ली कुछ दिन के लिए किसी अन्य पार्टी के सासन में थी लेकिन एक बार फिर उन्हें वापसी की उमीद है तो लेकिन ये सिर्फ कैमरे पर बया कॉंग्रिस की ले नज़र आई ना ही जमीन पे उस तरह की चीज़ें नज़र आरे ही कि कॉंग्रिस भी कहीं न कहीं अपने आपको शायद कॉंग्रिस का आभास होगा कि उनके लिए ये चुनाओ कितना मुश्किल है कि अमिट जिस तरीके से कहा जाता है कि मन के हरे हार है, मन के जीते जीत, क्या यह मान लिया जाए कि मौझगुदा वक्त में आप बता रहे हैं, परचार परसाद में भी कॉंग्रेस की तरफ से, कॉंग्रेस के निताओं की तरफ से वह एफट नहीं दिखाई दिया, तो क्या कि उतना अच्छा प्रतर्शन वो नहीं कर सकती, सत्ता में आने की बात तो दूर की है, इससे पहले भी, पहले के चुनाओं में भी यह देखा गया था, कि आम आदमी पार्टी को कॉंग्रेस ने नुकसान पहुचाया, वो तब 2019 के लोगस्वाद चुनाओं में, तो यहां आम आदमी पार्टी के लिए कोई खत्रे की घंटी? एक बार फिर साख की बात सामने आ रही है, कि आखिरकार क्या इस चुनाओं में कॉंग्रेस खाता खोल पाएगी? क्योंकि वही बड़ा सवाल उठता है कि कॉंग्रेस अन्ने लोगों को साब तरफ लगता है कि कॉंग्रेस साइद इस बार भी कॉंग्रेस के लिए पिछली इस बार की तरह ही इलेक्शन मुष्किल है, लेकिन यहां पर बीजेपी के लिए भी बड़ी बात है कि बीजेपी आकि तीन की संक्या से कितना आगे बढ़ती है, जिस तरह साहिन बात समय तमाम मुद्दे जो है वो दिल्ली की जनता के बेच घूमते रहे, ऐसे में दिल्ली नरिन्द मोदियों, ग्रह मंतरी अमिश शाहों या बीजेपी सासित राजियों के मुख्य मंतरी परदेश अध्यक्ट हर कोई दिल्ली के चुनाब में इन्वाल्ब था, दिल्ली चुनाओ में बीजेपी अपनी पूरी ताकत लगाई है, इस ताकत का कितना फल मिलता है, ग् एक फौच पूरी दल्ली में उतारी भी थी, और आम आदमी पार्टी की बात की जाया है, तो किबल अर्विंद केजरिवाल के इर्दगिर्द ही पार्टी घुमती रही परचार प्रसार में अर्विंद केजरिवाल के अपनी इमेज है और दूसरी चीज की अगर हम बीजेपी बात करें तो बीजेपी की राष्ट्रिये पार्टी है, ना सिर्फ राष्ट्रिये पार्टी बलकि लगातार जो है दूसरी बार के इंद में पूर्ण बहुमत सरकार तो जाहिर तो पर ब आदमी पार्टी में ज्यादा बड़ा नजर आता है, वो है अर्विंद केजी वाल का, दूसरा डिप्टी सियम मनीश्ची सोधिया, वो भी अपने कामों जिस तरह शिक्षा को लेके वो लगातार दावे करते कि शिक्षा विवस्ता कुनों सुधारा है, तो यहां मनीश्च सोधिया को भी यहां पर साब तरप देखा जा सकता है, तो दिल्ली में या अनने जग्यों पे आम आदमी पार्टी के पास बहुत ज़्यादा विकल्प नहीं है, आम आदमी पार्टी के जो राज सवासांसद हैं या भगवन्त मान जैसे जो लोग सवासांसद हैं, जो आम पार्टी पास जो चेहरे हैं वो सारे चेहरे मौझूद थे आम आदमी पार्टी बैसे ही अपने आपको दावे करती है कि आम लोगों की सरकार है आम लोगों की सरकार है आम लोगों के लिए काम कर रहे थे और पिछले पांस साल में जो उन लोगों ने काम किया उसे जनता ने देखा है और उसी एवज में वोट की उम्मीद भी करते हैं कि दिल्ली की जनता जो है वो उन्हें वोट देगी नजर बनाये रखेगा अमीद फिर आएंगे आपके पास हम अपडेट के लिए फिलाल आपका बहुत बहुत शुक्रिया